हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे WhatsApp नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं अपनी कुंडली, वो भी 5 साल की भविष्यवाणी के साथ, वो भी सिर्फ 99 रुपीस में। या कुंडली पाने के लिए आप ज्योतिषर डॉट कॉम पर जा सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, काफ़ी अच्छी लेंथ में नज़र आ रही हैं। और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे यह फिंगर आपको काफ़ी अच्छी लंबाई में और काफ़ी अच्छी थिकनेस में नज़र आएगी। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं। एक आध्यात्मिक टाइप की पर्सनैलिटी, एक स्पिरिचुअल नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और दूसरों को गाइड करने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की हमेशा रहती है। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे काफ़ी अच्छी लंबाई में और काफ़ी अच्छी थिकनेस में इनकी शनि फिंगर यहाँ पर नज़र आ रही है। शनि फिंगर का स्ट्रांग होना, बिल्कुल स्ट्रेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी तरक्की कर पाने में ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें, आप देख पाएंगे यह फिंगर लंबाई में इनकी तर्जनी से भी ज़्यादा है। यहाँ पर अगर हम एक लाइन ड्रॉ करें तो आप देख सकते हैं यह फिंगर <clears throat> लेंथ में इनकी तर्जनी उंगली से यानी गुरु फिंगर से ज़्यादा लंबी नज़र आ रही है। इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का होगा, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं और ऐसे नेटिव जिनकी सूर्य फिंगर लंबी होती है, एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में जीवन में ज़रूर कामयाब होते हैं। लेकिन इस फिंगर का ज़्यादा लंबाई में होना नेटिव को थोड़ा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति को रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे नेटिव कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहाँ पर लॉस की संभावनाएँ हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है, ऐसी चीज़ों की तरफ भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिल सकती है। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो यहाँ पर आप देख पाएंगे काफ़ी अच्छी लेंथ में इनकी मरकरी फिंगर सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है इसको क्रॉस करती हुई नजर आएगी। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति जिनकी मरकरी फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुंच जाए, ऐसे नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग रहता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में जो भी प्रोग्रेस पाते हैं अपने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ही पाते हैं। अगर हम इनके माउंट्स की बात करें तो आप देख पाएंगे इनकी जो माउंट्स हैं यहाँ पर इनका जो गुरु पर्वत है काफ़ी उभरा हुआ है और गुरु माउंट के ऊपर काफ़ी सारी हमें प्रोग्रेस लाइंस भी नजर आ रही हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो एरिया है गुरु का एरिया कहलाता है और उभरा हुआ बृहस्पति माउंट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी ज्ञानवान होगा और ऐसे व्यक्ति काफ़ी आध्यात्मिक होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको कुछ रेखाएं नजर आएंगी, कुछ इस तरह की रेखाएं जो नीचे से ऊपर की तरफ चलती हैं। इन रेखाओं को हम प्रोग्रेस लाइंस के नाम से जानते हैं और हाथ में अगर ऐसी रेखाएं मौजूद हों तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की पाने में ज़रूर कामयाब हो जाता है। अगर हम यहाँ पर देखें आपको कुछ आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी, इस तरह की आड़ी रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं और सबसे ऊपर वाली जो यह रेखा है इसको गुरु वलय की फॉर्मेशन कहा जाता है। अगर हाथ में गुरु वलय बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति दिल से आध्यात्मिक होते हैं और साथ ही साथ इस तरह का गुरु वलय बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना भी आपको देखने को मिलेगी। और ऐसे व्यक्ति जिनके गुरु पर्वत पर ऐसी रेखाएं होती हैं एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम जनरेट कर पाने में भी जीवन में जरूर कामयाब हो जाते हैं। अगर इनके शनि पर्वत को देखा जाए तो यह एरिया आपको दबा हुआ नजर आएगा और शनि पर्वत का दबना जीवन में संघर्ष को बढ़ाता है। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ता है। काफी अधिक मेहनत ऐसे व्यक्ति के जीवन में आपको देखने को मिलेगी जिनका शनि पर्वत दब रहा हो। भले ही हाथ में शनि रेखा मौजूद है, आप देख सकते हैं शनि रेखा जिसको हम भाग्य रेखा भी कहते हैं, यह रेखा आपको यहां तक चलती हुई नजर आएगी, लेकिन बीच-बीच में से इस रेखा का कटना इंडिकेट करता है कि जीवन में काफी सारे उतार चढ़ाव ऐसे व्यक्ति को देखने को मिलेंगे। लेकिन अच्छी बात क्या है यहाँ पर कि एक लंबी रेखा आपको शनि पर्वत के ऊपर भी नजर आएगी। शनि पर्वत पर ऐसी रेखा मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज कंफर्टेबल होती है। ऐसे व्यक्ति के पास ओल्ड एज में भी कोई ना कोई सोर्स ऑफ इनकम बना रहता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो बिल्कुल फ्लैट सूर्य माउंट है। सूर्य रेखा यहाँ पर कट रही है, यह सूर्य रेखा है और आपको कुछ इस तरह से यह रेखा कटती हुई नजर आएगी। और सूर्य रेखा का कटना और इस माउंट का फ्लैट होना इंडिकेट करता है कि जीवन में यश की कमी ऐसे व्यक्ति को महसूस हो सकती है। ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ में इस तरह से सूर्य रेखा कट रही हो, दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। अदरवाइज सूर्य फिंगर का लंबा होना और सूर्य रेखा का हाथ में मौजूद होना नेटिव को एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल और एक अच्छी पहचान दिलवाने में काफी हेल्प करता है। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो उभरा हुआ मरकरी माउंट है, काफी लंबी मरकरी फिंगर है जो बहुत ही पॉजिटिव है। इस तरह से मरकरी माउंट का होना नेटिव को स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स देता है। साथ ही साथ इनके हाथ में हमें एक क्रॉस का चिन्ह इस एरिया में बनता हुआ नजर आ रहा है। यह जो क्रॉस का चिन्ह है इसे मिस्टिक क्रॉस के नाम से जाना जाता है। और अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह से मिस्टिक क्रॉस का चिन्ह बन रहा हो, ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होगी। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का आभास व्यक्ति को पहले से ही हो जाता है। और साथ ही साथ ऐसे नेटिव की रुचि ओकल्ट में भी रहती है। ओकल्ट साइंसेस जैसे यह पामिस्ट्री है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी, ऐसी जो विद्याएं हैं जो जिन्हें हम गुप्त विद्याएं कहते हैं, इनमें भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिलेगी। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की। आप यहां पर देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन कुछ इस तरह से आगे बढ़कर दो भागों में बट रही है और इस तरह का जो चिन्ह बनता है इसको विष्णु चिन्ह कहा जाता है। हाथ में विष्णु चिन्ह का बनना बहुत ही लकी होता है। जिनके भी हाथ पर ऐसा चिन्ह बनता है, ऐसा व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की पाने में जरूर कामयाब हो जाता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट, अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर गलत तरीके से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है।
इनकी हार्ट लाइन सीधा इनके गुरु पर्वत तक पहुँच रही है, जो बहुत ही पॉजिटिव है। ऐसे व्यक्ति दिल से आध्यात्मिक होते हैं, दिल के बहुत अच्छे होते हैं। और हार्ट लाइन का यहाँ पर डबल होना, यहाँ पर एक और रेखा का साथ साथ चलना इस रेखा को और भी स्ट्रांग करता है। ऐसे व्यक्ति की हार्ट की हेल्थ अच्छी रहती है, लेकिन कुछ माइनर इश्यूज हो सकते हैं डबल रेखा होने की वजह से। कई बार नेटिव को ब्लड प्रेशर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल जैसी समस्याओं का सामना जीवन में करना पड़ सकता है। अदरवाइज कोई मेजर प्रॉब्लम हमें यहाँ पर नजर नहीं आ रही। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देख पाएंगे काफी स्ट्रेट और काफी अच्छी मस्तिष्क रेखा इनके हाथ में नजर आ रही है। इस तरह की माइंड लाइन का होना पॉजिटिव होता है। इन लोगों की माइंड लाइन बिल्कुल सीधी हो, ऐसे व्यक्ति काफी प्रैक्टिकल होते हैं, मेमोरी अच्छी रहती है और इवन लॉजिक की जो कैपेबिलिटी है वो भी, लॉजिक लगाने की जो क्षमता है वो भी काफी अच्छी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। माइंड लाइन के बीच में कुछ इस रेखाओं को का काट कर जाना थोड़ा नेगेटिव होता है। इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव को थोड़ा तनाव, स्ट्रेस और एंग्जाइटी जैसी समस्याओं का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें, आप यहां पर देख पाएंगे जीवन रेखा की जो लंबाई है काफी अच्छी है। यहां से शुरू होने वाली जीवन रेखा आपको लगभग यहां तक पहुंचती नजर आएगी, जो लगभग 80 से 85 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। बीच में कुछ रेखाओं का स्ट्रेस लाइंस का होना अगेन हेल्थ को थोड़ा वीक करता है, लेकिन एक लंबी और स्पष्ट जीवन रेखा का हाथ में होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। आप यहां पर देख पाएंगे मंगल की रेखा मौजूद है, हाथ में मंगल रेखा नेटिव को एनर्जेटिक बनाती है, लेकिन मंगल रेखा की वजह से नेटिव थोड़ा अग्रेसिव स्वभाव का भी हो सकता है। मंगल रेखा का होना प्रॉपर्टी के लिए अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर अच्छी प्रॉपर्टी बनाने में भी कामयाब हो जाते हैं, लेकिन थोड़ी अग्रेसिव टाइप की पर्सनैलिटी के तौर पर भी ऐसे व्यक्ति को देखा जा सकता है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें, आप देखेंगे यहाँ पर शुक्र पर्वत का जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। वीनस माउंट अगर किसी का इस तरह से उभरा हुआ हो तो यह बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। जिन लोगों का शुक्र पर्वत उठा हुआ होता है, ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, हर तरह के कंफर्ट्स को ऐसा व्यक्ति जीवन में एंजॉय कर पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर कुछ आड़ी रेखाएं भी मौजूद हैं, कुछ इस तरह की रेखाएं। ऐसी रेखाओं को हम वरी लाइंस के नाम से जानते हैं और जब भी इस तरह की रेखाएं मौजूद होती हैं, इनकी वजह से नेटिव को कुछ पारिवारिक चिंताओं का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताएं देता है। फैमिली मेंबर्स की हेल्थ को लेकर या कई बार वेलबींग को लेकर नेटिव को कुछ ना कुछ चिंताएं, परेशानी देती हैं जब भी ऐसी रेखाएं बिल्कुल स्पष्ट शुक्र पर्वत के ऊपर मौजूद हों। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो चंद्र पर्वत का जो एरिया है काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। चंद्र पर्वत पर आपको कुछ इस तरह की रेखाएं जीवन रेखा से निकलकर और कुछ इस तरह की सीधी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा माना गया है पामिस्ट्री में। ऐसी रेखाएं मौजूद हों तो जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं करने के कई मौके मिलते हैं। चंद्र पर्वत के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, लेकिन अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा को देखें तो उसके ऊपर कुछ स्ट्रेस लाइंस बिल्कुल क्लियरली नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से थोड़ी बेचैनी और एंग्जाइटी जैसी समस्याएं नेटिव को परेशानी दे सकती हैं। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।